आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा राजस्थान के इस प्लेटफॉर्म Gyan Sudha-Success Sathi में एक बार फिर आपका स्वागत है। आइए आज हम करते हैं जैम केमिस्ट्री के कुछ एमसीक्यूज़। इससे पहले कि हम आज के क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करें, याद कर लेते हैं कि अल्फ़ा पार्टिकल्स या अल्फ़ा रेज कहते हैं हीलियम न्यूक्लियाई को, जिसका मास नंबर है चार और एटॉमिक नंबर है दो। जो बीटा रेज होते हैं वो फास्ट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और गामा रेज जो हैं वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं। इसके अलावा जो ये इंफॉर्मेशंस हैं वो हमारे आज के जो एमसीक्यूज़ जो हम सॉल्व करेंगे उनमें काम आने वाले नहीं हैं, लेकिन आपकी जानकारी के लिए लिखे हुए थे। डिस्प्लेसमेंट लॉ या फैंस सॉडी रसल नियम के बारे में भी हमें हम याद कर लेते हैं एक बार। देखिए, जो, जो कोई भी अगर एलिमेंट है उसमें से अगर बीटा पार्टिकल एमिट होता है या निकल जाती है बीटा पार्टिकल उसमें से, तो पीरियोडिक टेबल में वो अगर देखिए लोअर ग्रुप में है तो हायर ग्रुप में वो एलिमेंट डिस्प्लेस हो जाएगा। जो फाइनल इसका रिजल्ट आएगा, जो एटम होगा, एलिमेंट होगा, वो हायर ग्रुप में डिस्प्लेस हो जाएगा। ठीक उसी तरह से अगर अल्फ़ा पार्टिकल का एमिशन होता है, इस तरह से आप देख सकते हैं कि पीरियोडिक टेबल में जो ग्रुप है वो सिक्स बी दिखाया गया है, अल्फ़ा पार्टिकल का एमिशन बताया गया है तो वो फोर बी में, यानी दो ग्रुप नीचे की तरफ या कम नंबर वाले ग्रुप की तरफ वो एलिमेंट जो है डिस्प्लेस हो जाता है। तो ये ये बातें हम अपने ध्यान में रखते हैं, करते हैं हम आज का पहला क्वेश्चन। ये जो पहला क्वेश्चन है वो जीके से ज़्यादा रिलेटेड है। देखिए, radioactive isotope used to locate brain tumour. तो ब्रेन ट्यूमर को लोकेट करने के लिए कौन सा आइसोमर, कौन सा आइसोटोप यूज़ किया जाता है, ये चार ऑप्शंस हमको दिए हुए हैं और इसका आंसर है option number C, that is one thirty one iodine fifty three. तो ये जीके का क्वेश्चन था, आपको ये ध्यान में रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The radio active element, ये आर ए दिया हुआ है, जेड उसका एटी एट है, एटॉमिक नंबर एटी एट है और ये कहा गया है कि तीन अल्फ़ा पार्टिकल ये एमिट करता है, इसमें से अल्फ़ा पार्टिकल्स एक के बाद एक तीन अल्फ़ा पार्टिकल्स निकलते हैं। पूछा गया है deduce in which group the resolution will be found. तो तीन अल्फ़ा पार्टिकल के निकलने के बाद कौन सा, आ, कौन से ग्रुप में एलिमेंट वो पहुंच जाएगा पीरियोडिक टेबल में। तो इसके लिए हमें उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो भी मालूम होना चाहिए और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पता होने के लिए एटॉमिक नंबर हमको मालूम होना चाहिए। तो एक एक अल्फ़ा पार्टिकल, अल्फ़ा पार्टिकल यानी हीलियम का न्यूक्लियस मास फोर और एटॉमिक नंबर टू है इसका। तो अगर तीन निकले हैं तो थ्री इंटू टू यानी छः एटॉमिक नंबर में कमी आएगी। तो एटी एट में से हमको माइनस करना है सिक्स, जिससे आ जाएगा एटी टू। अब ये एटी टू जो भी एटॉमिक नंबर है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लिखने बैठे तो हमें आ, मिलेगा six S two six P two, यानी ये ग्रुप फोर्थ का एलिमेंट होगा। तो इसका आंसर था ग्रुप फोर। तो क्वाइट इजी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे स्क्रीन पे है। इसमें ये इन्होंने डिसइंटीग्रेशन प्रोसेस दिया हुआ है और इसमें से इन्होंने लिखा है कि एक्स इस डिसइंटीग्रेशन में निकला है और साथ ही इन्होंने एक्स क्या है फोर एच टू दिया हुआ है। तो एकदम क्लियर कट आंसर है। हमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सा पार्टिकल एक्स है, तो हमें मालूम है कि हीलियम न्यूक्लियस जो है वो अल्फा पार्टिकल है, तो आंसर ऑप्शन ए है। ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है complete the following nuclear reactions. तो देखिए जब भी हम कोई न्यूक्लियर रिएक्शन करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड के जो मास नंबर होंगे राइट हैंड साइड के टोटल मास नंबर के बराबर होंगे। उसी तरह से लेफ्ट हैंड साइड के जो एटॉमिक नंबर्स का एडिशन होगा सबको जोड़ के, तो राइट हैंड साइड में जो एटॉमिक नंबर का एडिशन है उसके बराबर आना चाहिए। इन्होंने यहाँ पर दिया है फोर्टीन और फोर, तो फोर्टीन और फोर हुआ एटीन, और इस तरफ ये दिया हुआ है कि एक है, तो एक एटॉमिक मास है तो बाकी बचा सेवनटीन, तो सेवनटीन होगा। और ये एटॉमिक नंबर अगर हम देखें तो seven plus two, seven plus two हो जाएगा नाइन, इधर इन्होंने एक दिया ही हुआ है तो बचा है एट, तो जो आइसोटोप होगा, जो आइसोटोप होगा सेवनटीन और एट का ऑक्सीजन, ये आइसोटोप होगा। This is the answer जो कि यहाँ लिखा जाएगा। दूसरा क्वेश्चन ठीक इस तरह से करते हैं। इन्होंने सेवन मास नंबर और वन मास नंबर दिया है। टोटल मास नंबर है seven plus one that is eight, और जो एटॉमिक नंबर है three plus one that is four. तो इस साइड में भी हमारे पास फोर और एट होना चाहिए। अगर आप इसको देखें कि मास नंबर है four, atomic number sorry mass number है एट, एटॉमिक नंबर है फोर, अगर इन दोनों को अगर हम ध्यान से देखें तो ये दो हीलियम पार्टिकल्स हैं, तो यहाँ पर इधर आएगा two four H two that is दो हीलियम या दो आप कह सकते हैं अल्फा पार्टिकल्स। तो ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। इन द फॉलोइंग इक्वेशन, ये हमको इक्वेशन दे रखी है और इन्होंने ये देखा है, दिया है कि अल्फ़ा पार्टिकल इसमें ऐड हुआ है और यहाँ पर क्या इमिट हो रहा है ये हमसे पूछा गया है, और ये हमें जो एलिमेंट दिया गया है उसके स्पेसिफिकेशंस भी हमें दे रखे हैं। तो यहाँ है 241 मास नंबर और अल्फ़ा पार्टिकल है। अल्फ़ा पार्टिकल अपने को मालूम ही है, हमें मालूम ही है, मास नंबर है फोर, एटॉमिक नंबर है टू, तो उसका मतलब हमको इसमें जोड़ के देखना है इस साइड में। तो मैं इसको दोबारा लिखती हूँ, ये टू फोर्टी वन है इसका, और ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है हीलियम, यहीं से देख लेते हैं। हीलियम का जो न्यूक्लियस है वो है फोर उसका मास नंबर है, टू इसका एटॉमिक नंबर है और हमें दिया हुआ है टू फोर्टी वन। तो टू फोर्टी वन में अल्फ़ा प्लस हुआ है, अल्फ़ा अगर ऐड हुआ है तो इसका मास फोर है, तो two forty one plus four two forty five आया है। लेकिन अगर हम यहाँ और उसके साथ ही हम मास नंबर भी, एटॉमिक नंबर भी देख लेते हैं। एटॉमिक नंबर है नाइन्टी फाइव और इसमें दो ऐड हुआ है तो बन गया नाइन्टी सेवन। तो हमें जो इस साइड राइट हैंड साइड में जो टोटल ऐड होना चाहिए, ऐड होकर मिलना चाहिए टू फोर्टी फाइव और नाइन्टी सेवन उसका जोड़ आना चाहिए। हमें यहाँ पर टू फोर्टी थ्री दिया हुआ है और यहाँ पर सिर्फ अल्फ़ा ऐड हो रहा है, तो टू फोर्टी फाइव से ये घटा हुआ है, कम है, कितने, दो कम है, तो दो कम है उसका मतलब जो दो न्यूट्रॉन्स हैं वो इसके अंदर नहीं है, वो निष्कासित हुए हैं या फिर आप एमिट आउट हो गए हैं, आप ये कह सकते हैं दो न्यूट्रॉन्स। अगर हम यहाँ पर x की जगह लिख देते हैं दो न्यूट्रॉन्स तो ये बैलेंस हो जाएगा इक्वेशन, क्योंकि 243 और एक एक न्यूट्रॉन का न्यूट्रॉन का मास है एक, दो न्यूट्रॉन के मास हो जाएंगे दो, तो 243 प्लस टू, टू फोर्टी फाइव आ जाएगा, जो इस साइड के मास के बराबर होगा। तो आंसर जो है यहाँ पर ए है ऑप्शन कि दो न्यूट्रॉन पार्टिकल्स इसमें से निकले हैं। आइए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए इससे पहले कि नेक्स्ट क्वेश्चन हम करें, याद कर लेते हैं एक बात, वो ये कि अगर पेरेंट एलिमेंट अगर पेरेंट एलिमेंट का एटॉमिक मास है W और एटॉमिक नंबर है Z और उस पेरेंट एलिमेंट में से अल्फा पार्टिकल एमिट आउट या निकल निकल गया है तो जो हमें मिलेगा उसे डॉटर एलिमेंट भी कहते हैं। और जो ख़ास बात हमें ध्यान रखनी है वो है कि मास नंबर माइनस फोर हो जाएगा और एटॉमिक नंबर माइनस टू हो जाएगा, यानी चार की कमी यहाँ आएगी, मास नंबर में, एटॉमिक नंबर में दो की कमी आएगी। दूसरी बात यह है कि अगर बीटा पार्टिकल एमिट होता है, मास नंबर में कोई चेंज नहीं आएगा, जबकि एटॉमिक नंबर एक बढ़ जाएगा। ये अपने को ध्यान रखना है क्योंकि अधिकतर क्वेश्चंस इन इस फंडामेंटल से आते हैं। तो हमें याद रखना है कि अल्फ़ा पार्टिकल अगर एमिट आउट होता है तो एटॉमिक नंबर दो घटेगा और आ, मास जो है वो चार घटेगा, लेकिन बीटा अगर एमिट होता है तो मास नंबर में कोई चेंज नहीं आएगा। इन बातों को ध्यान में रखते हुए आइए करते हैं next question solve. The number of steps, total number of steps involved and number of beta particles. तो दो चीज़ें पूछी हैं, टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स, कितने स्टेप और कितने बीटा पार्टिकल एमिट होंगे अगर ये डिके जो है न्यूक्लियर डिके ये दिया हुआ है तो। तो हम शुरू में स्टार्टिंग में क्या है लेफ़्ट हैंड साइड में उसको देख लेते हैं, वो है 238 और इधर है 206, यहाँ है 92, यहाँ है 82। तो जैसे ही मास में कोई डिक्रीज़ आता है तो सबसे पहले हमको ध्यान देना है कि इसमें से अल्फ़ा पार्टिकल कितने निकले और आ, कुछ आ, नहीं और वो एडअप हो रहा है या बैलेंस हो रहा है तो हम न्यूट्रॉन का सहारा ले सकते हैं उसको एक्सप्लेन करने के लिए या उस कमी को पूरा करने के लिए या उसको बैलेंस आउट करने के लिए। तो ये सबसे पहले हम इन दोनों को माइनस करते हैं, 238 माइनस 206 तो आता है 32। तो ये जो 32 है ये मास में अंतर है, तो 32 है अगर, तो सबसे पहले ढूँढने की कोशिश करेंगे कि अल्फ़ा पार्टिकल कितने हैं। अल्फ़ा पार्टिकल हमें मालूम है कि उसका मास जो है चार है और एटॉमिक नंबर है दो, तो चार मास में हम अंतर निकाल रहे हैं, एक एक अल्फ़ा पार्टिकल चार मास का है, तो चार से थर्टी टू को डिवाइड दिया तो आया एट, उसका मतलब अल्फ़ा पार्टिकल आठ इसमें से एमिट आउट हुए हैं। तो आठ अल्फ़ा पार्टिकल एमिट हुए हैं, पहली बात तो ये हमें पता पड़ी। फिर हमने 92 और 82 इन दोनों का डिफरेंस निकाला और हम ये ध्यान में रख रहे हैं कि आठ अल्फ़ा पार्टिकल हैं। आठ अल्फ़ा पार्टिकल अगर हैं तो एक एक अल्फ़ा पार्टिकल में दो एटॉमिक नंबर घटता है और आठ एटॉमिक पार्टी आठ अल्फ़ा पार्टिकल निकल जाएँगे तो एट इंटू टू यानी सोलह जो है एटॉमिक नंबर में घटाव या कमी आनी चाहिए। लेकिन जब हम यहाँ पर देख रहे हैं इस कन्वर्शन को, इस डिके को, तो हम देखते हैं 92 और 82 कितना कमी आई है, आठ अल्फ़ा पार्टिकल के एमिशन से 16 एटॉमिक नंबर में कमी आई है। आनी कितनी है, आनी 10 है, तो दोनों में डिफरेंस कितना है वो निकाल लेते हैं। 16 माइनस टेन छः, छः का डिफरेंस है। ये छः का डिफरेंस कैसा है, यानी घटना चाहिए था सोलह, सिक्सटीन घटना चाहिए था, घटा है दस, यानी इसमें से बीटा पार्टिकल छः एमिट हुए हैं। और हमें मालूम है कि जब भी बीटा पार्टिकल एमिट होता है एटॉमिक नंबर एक एक करके बढ़ता है। एक बीटा पार्टिकल में इंक्री बीटा पार्टिकल एमिट हुआ तो एटॉमिक नंबर में एक बढ़ोतरी हुई, तो यहाँ पर छः जो हैं उसमें छः बढ़ गए हैं एटॉमिक नंबर घटने चाहिए थे सोलह, घट गए हैं दस, तो यानी छः का जो डिफरेंस है, यानी छः बढ़े हैं बीटा पार्टिकल्स छः इसमें से इमिट हुए हैं, तभी जाके आठ अल्फ़ा पार्टिकल के इमिशन के बाद जो सोलह का घटाव आना चाहिए था उसकी जगह सिर्फ दस का अंतर आया है। तो हम ये कह सकते हैं कि आठ अल्फ़ा पार्टिकल और छः बीटा पार्टिकल इमिट हुए हैं इस प्रोसेस के दौरान। तो टोटल स्टेप्स कितने हुए? एक एक स्टेप में एक एक पार्टिकल निकलता है, तो आठ स्टेप आठ अल्फ़ा पार्टिकल के लिए, छः स्टेप छः बीटा पार्टिकल के लिए, टोटल है चौदह। तो इन्होंने पूछा है टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स, तो टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स है हमारे चौदह, फोर्टीन। और इन्होंने पूछा है बीटा पार्टिकल कितने निकले, बीटा का पार्टिकल भी हमने यहाँ निकाले थे, बीटा पार्टिकल है सिक्स। तो आंसर इसमें से चौदह और छः, that is option number B was the correct answer. बहुत सिंपल था ये, आपको देखने में अगर कॉम्प्लिकेटेड लग भी रहा हो एक बार प्रैक्टिस करके देख लीजिए, एक बार कॉपी में लिखेंगे तो आपको पता पड़ेगा, काफ़ी आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम कर रहे हैं, in boron neutron neutron capture therapy the initial boron isotope used and the particle generated after neutron capture respectively. देखिए पहले तो ये जान लीजिए, जीके का क्वेश्चन है ये, boron neutron boron neutron capture therapy therapy किसे कहते हैं? तो boron neutron capture therapy B N C T is used for treating cancer. Cancer के ट्रीटमेंट के लिए इस थेरेपी का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें बोरोन टेन जो एक स्टेबल आइसोटोप है उसका इस्तेमाल करते हैं और न्यूट्रॉन कैप्चर होता है जिससे कि अल्फ़ा पार्टिकल्स निकलते हैं और ये अल्फ़ा पार्टिकल्स जो हैं कैंसर सेल को डिस्ट्रॉय करते हैं ट्यूमर के अंदर। लेकिन साथ ही साथ ये जो अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं ये आसपास के सेल को, टिश्यू को डिस्ट्रॉय नहीं करते। तो इसीलिए जो B N C T boron neutron capture therapy को कैंसर ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसी इंफॉर्मेशन में आंसर भी छुपा हुआ है, बी टेन यूज़ करते हैं और इसमें से अल्फ़ा पार्टिकल जो इनिशियल बोरोन आइसोटोप है बी टेन और पार्टिकल जो जनरेट होता है न्यूट्रॉन कैप्चर के बाद वो है alpha particle. So option B is the correct answer for this question.
नेक्स्ट क्वेश्चन हम कर रहे हैं, इसमें the number of alpha particles, alpha and beta particles generated in the following radioactive decay process. ये हमको ट्रांसफॉर्मेशन दिया हुआ है और इसमें हमें पूछा है कि अल्फा और बीटा कितने इसमें से निकले। काफ़ी इजी क्वेश्चन था। अभी हमने देखा है कि जब भी मास में कमी आती है तो सबसे पहले हम हीलियम या अल्फा, अ, पार्टिकल देख लेते हैं कि इसमें से अल्फा पार्टिकल कितने निकले हैं, क्योंकि मास डिक्रीज हुई है। तो एक एक अल्फा पार्टिकल के लिए जो मास में कमी आती है, डिक्रीज आती है अल्फा पार्टिकल के, अ, एमिशन से या निकल जाने से, वो है चार। तो 238 माइनस 234 करते हैं तो आया है चार, उसका मतलब एक अल्फा पार्टिकल इसमें से निकल गया है। तो एक अल्फा पार्टिकल वाला ऑप्शन हम इन चारों में से ढूंढते हैं। तो इन्होंने दिया हुआ है कि टू अल्फा पार्टिकल इसको क्रॉस करते हैं, नो अल्फा पार्टिकल इसे क्रॉस करते हैं। तो आंसर जो है हमारा ए और सी में से एक है। अब हम देखते हैं कि ये 92 और 92, अब एक अल्फा पार्टिकल निकलेगा तो एटॉमिक नंबर में दो की कमी आएगी। यहाँ दो की कमी नहीं आई है बल्कि बराबर है। उसका मतलब, अ, घटाव तो आया था लेकिन बीटा पार्टिकल के इमिशन की वजह से, बीटा पार्टिकल जैसे जैसे एक निकलता है वैसे वैसे एटॉमिक नंबर जो है एक से एक नंबर इंक्रीज होता जाता है एटॉमिक नंबर में। तो उसका मतलब कितना बड़ा है, होना कितना चाहिए था, होना चाहिए था 90, क्योंकि इसमें से दो घट गए बीटा के लिए, लेकिन है 92, 90 के बजाय 92 है, तो उसका मतलब दो बीटा पार्टिकल इसमें से निकले हैं, तभी 90 के बजाय 92 जो है एटॉमिक नंबर है, क्योंकि एक एक बीटा पार्टिकल के एमिशन से, अ, जो एटॉमिक नंबर है वो एक एक बढ़ता है, ये हमने अभी देखा है। तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा, देखिए टू अल्फा पार्टिकल नहीं था, उसी तरह से नो अल्फा पार्टिकल नहीं था और चार बीटा पार्टिकल भी नहीं है। This is the correct option, answer A. ये भी काफ़ी इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। द आइसोटोप 214 ये दिया हुआ है, इसका, अ, एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर ये दिया हुआ है। इसमें से पूछा है एक अल्फा और एक बीटा पार्टिकल इसमें से निकल जाता है और आइसोटोप एक्स बनता है। तो number of neutrons in X, ये भी काफ़ी इजी है। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हम कैसे निकाल सकते हैं? नंबर ऑफ न्यूट्रॉन हम मास नंबर से निकाल सकते हैं। तो number of neutrons is equal to mass number minus atomic number. Atomic number number of proton है, और जो मास नंबर है वो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन इनको मिलाकर होता है। तो एटॉमिक नंबर हमको दिया हुआ है two fourteen, two one four, और इसमें से दो पार्टिकल्स निकालने हैं, एक अल्फ़ा और एक बीटा। एक अल्फ़ा अगर हम निकालते हैं, अल्फ़ा निकाल रहे हैं तो मास में कितना कमी आएगा, फोर का डिफरेंस आएगा। तो एक अल्फ़ा पार्टिकल मास में कमी आई है चार की, तो टू वन फोर से फोर माइनस, फोर माइनस किया तो दो सौ दस, तो दो सौ दस इसका मास नंबर है। ये हमने, हमें जो एक्स, सॉरी, जो आइसोटोप है एक्स, उसमें मास, उसका मास है टू वन ज़ीरो। अब अ, देखते हैं कि एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर क्या दिया हुआ है। एटॉमिक नंबर दिया हुआ है एटी फोर और अ, अल्फ़ा पार्टिकल के एक alpha particle, one alpha particle के निकलने से मास में दो कमी आएगी। फिर उन्होंने बीटा पार्टिकल भी बोला हुआ है। बीटा पार्टिकल के निकलने से जो मास में एक बढ़ोतरी होगी। तो हमने ये देखिए एटी फोर जो ओरिजिनल था, पेरेंट न्यूक्लियस था, उसमें एटी फोर में से दो अल्फ़ा पार्टिकल के लिए, एक बीटा पार्टिकल के लिए इसमें से ऐड किया है और अल्फ़ा पार्टिकल को इसमें से के एटॉमिक नंबर को इसमें से रिड्यूस किया है। तो एटी फोर माइनस टू आया है अल्फ़ा के लिए, प्लस वन आया है बीटा के लिए, टोटल आया है एटी थ्री। अब ये है एटी थ्री जो आया है, this is eighty three is atomic number. तो एटॉमिक नंबर है एटी थ्री और ये टू वन ज़ीरो जो हमने निकाला था वो था मास नंबर। और हमें मालूम है कि मास नंबर और एटॉमिक नंबर उसमें से अगर माइनस करते हैं तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आते हैं। तो हमने टू वन ज़ीरो जो कि मास नंबर था उसमें से माइनस किया एटॉमिक नंबर को, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को, तो आया वन ट्वेंटी सेवन। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जो होगा वो है one twenty seven and this was the answer. ये भी इजी क्वेश्चन है। अब हम अ, याद करते हैं कि कॉज ऑफ रेडियो एक्टिविटी क्या है। रेडियो एक्टिविटी न्यूक्लियर प्रॉपर्टी है और ये जब न्यूक्लियर न्यूक्लियस जो अनस्टेबल होता है उसकी वजह से रेडियो एक्टिविटी होती है। तो दो कारणों से होती है कि एन बाई पी रेशियो जो है, वो अगर हायर हो, एन बाई पी रेशियो अगर हाई हो तो भी रेडियो एक्टिविटी होती है और उसके लिए ज़रूरी है स्टेबिलिटी, और स्टेबिलिटी के लिए ही, स्टेबिलिटी को प्राप्त करने के लिए रेडियो एक्टिविटी होती है। सो, अगर N by P ratio is higher than required, जितनी ज़रूरत है उससे अधिक है एन बाई पी रेशियो, ऐसे में such nuclei have the tendency to emit beta rays. तो ऐसे में बीटा रे जो है वो एमिट होगा, जिससे कि आप देख सकते हैं कि एन बाई पी रेशियो जो है वो स्टेबलाइज हो जाता है। नेक्स्ट है कि अगर एन बाई पी रेशियो जो है वो कम है, जितना होना चाहिए उसकी तुलना में कम है, यानी इसमें जो प्रोटॉन का जो क्वांटिटी है, नंबर है, वो ज़्यादा है और न्यूट्रॉन की कम है, तो एन बाई पी रेशियो जो है कम है, तो वो तीन तरह से एमिशन हो सकता है। इसमें अल्फ़ा पार्टिकल एमिट हो सकता है, या फिर एक पॉजिट्रॉन एमिट हो सकता है, या फिर के इलेक्ट्रॉन कैप्चर हो सकता है। तो इस तरह से ये तीन प्रोसेसेस हैं। एन बाई पी रेशियो अगर कम हो तो, और अगर एन बाई पी रेशियो ज़्यादा हो तो बीटा रेज एमिट होती है। इन दोनों बातों को हमें ध्यान में रखना है और उसको ध्यान में रखते हुए करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है the decay modes of fourteen C and fourteen O R. तो ये दो हमें न्यूक्लियाई दिए हुए हैं, फोर्टीन सी और फोर्टीन ओ। तो इनमें पूछा गया है इनमें से क्या इसमें से एमिट होगा। हमें मालूम है कि कार्बन का एटॉमिक नंबर है सिक्स, उसी तरह से ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर है एट। तो अगर हम इसमें से N by P, N by P निकालना चाहें तो हमें इसमें से न्यूट्रॉन निकालने होंगे। तो ऑक्सीजन के लिए, जैसे कार्बन के लिए पहले निकाल लेते हैं, number of atomic number of carbon is six और यहाँ पर इन्होंने फोर्टीन सी दिया हुआ है। फोर्टीन सी यानी मास इसका चौदह है, तो चौदह में से सिक्स निकाला, that makes eight, तो आठ इसमें न्यूट्रॉन है। तो प्रोटॉन कितने हैं? छः, और प्रोटॉन कितने हैं? छः, न्यूट्रॉन कितने हैं? आठ। तो एन बाई पी क्या हुआ इसका? एन बाई पी हुआ एट बाई सिक्स। तो ये है हायर साइड। अगर ये हायर साइड है तो वो बीटा डिके करेगा। तो हमें वो ऑप्शन देखना पड़ेगा जहाँ बीटा डिके है। तो यहाँ पॉजिट्रॉन एमिशन है केवल, ये नहीं होगा। पॉजिट्रॉन और बीटा दिया हुआ है, लेकिन बीटा जो रेस्पेक्टिवली क्रमशः दिया हुआ है, यानी बीटा इन्होंने ऑक्सीजन के लिए दिया हुआ है, तो बीटा जो डिके है वो ऑक्सीजन के लिए नहीं बल्कि कार्बन के लिए होगा। तो उसका मतलब ये वाला ऑप्शन भी नहीं है और ये वाला ऑप्शन भी नहीं है। कार्बन के लिए बीटा डिके होगा क्योंकि एन बाई पी जो है <coughs> एक्सक्यूज़ मी एट बाई सिक्स है। ऑक्सीजन का निकाल लेते हैं। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर है आठ और इसका मास नंबर है फोर्टीन, तो fourteen minus eight that makes six. तो उसका मतलब है ऑक्सीजन का एन बाई पी है सिक्स बाई एट, जो कि लेस देन वन है। तो लेस देन वन में बीटा डिके तो नहीं होगा। तो उसका मतलब ये जो ऑप्शन है इन दोनों के लिए वो गलत दिया हुआ है और उसका मतलब एक ही जो अभी हमने अभी इंफॉर्मेशन देखी थी उसके अनुसार यहाँ केवल एक ही ऑप्शन है जिसमें कार्बन के लिए बीटा डिके और ऑक्सीजन के लिए पॉजिट्रॉन एमिशन बैठता है। यही इसका आंसर है। So the option is answer C, option number C is the correct answer और ये भी काफ़ी ईजी था। So I hope this information was useful to you. Thank you for being with me.